सो गाइस आज हम बात करने वाले हैं आने वाली नई tata tigor facelift के बारे में। भाई जैसा कि आपको पता है कि tata अपनी पंच और नेक्सॉन और हरियर को अपडेट कर चुका है, लेकिन जो tata की tigor है और टियागो है इनका अभी तक कोई भी अपडेट नहीं हुआ है। तो फाइनली जो है अब अपडेट आ चुकी है कि जो tata की tigor है इस गाड़ी में आपको काफ़ी बड़े बड़े चेंजेस मिलने वाले हैं। अगर आप लोग कोई कार लेने का प्लान कर रहे हो जिसका कि प्राइस छः लाख रुपए से लेके नौ लाख रुपए के बीच में हो, तो ये वीडियो आप लोग पूरी ज़रूर देखना, क्योंकि tata जो है tigor में काफ़ी बड़े बड़े चेंजेस करने वाला है। जैसे कि यार गाड़ी का पूरा लुक कंपनी चेंज कर देगी, फीचर्स आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छे देखने को मिल जाएंगे आने वाली नई tata tigor facelift में। तो सबसे पहले बात करते हैं गाड़ी का इंजन, जो कि यार भाई सबसे मेन होता है। जो tata की tigor है इसमें आपको मिल जाता है 1.2 लीटर का थ्री सिलेंडर इंजन। तो यार जो इसका इंजन है वो आपको मिलता है थ्री सिलेंडर के साथ, जो कि बिल्कुल भी रिलायबल नहीं होता है, बहुत ही ज़्यादा वाइब्रेट करता है। तो उम्मीद है कि आने वाले तीन से चार महीने में जो tata की tigor है इस गाड़ी में आपको बिल्कुल ही नया इंजन मिलेगा, जो कि फोर सिलेंडर के साथ आएगा और गाड़ी की जो पावर फिगर है वो भी इंक्रीज़ हो जाएगी। ये गाड़ी अभी आपको देती है छियासी एच पी का पावर, तो उम्मीद है कि इसमें आपको लगभग सौ एच पी तक की पावर देखने को मिल जाएगी। और गाड़ी का जो टॉर्क है वो एक सौ तेरह एन एम से बढ़ के एक सौ बीस एन एम तक का चला जाएगा। माइलेज जो है ये गाड़ी आपको 20 के आसपास तक का दे देती है और टॉप स्पीड 170 के आसपास तक का इजीली अचीव करा देगी। गाड़ी में आपको कोई भी ऑप्शन नहीं मिलेगा डीजल का, सिर्फ आपको मिलेगा ऑप्शन पेट्रोल का और सीएनजी का। सिटी में जो माइलेज है वो आएगा 19 का, हाईवे पे आएगा 23 का, और बाइक कंबाइंड निकाले तो मान के चलो 21 से 22 का माइलेज आराम से ये गाड़ी आपको दे देगी। अब बात करते हैं गाड़ी में आपको और क्या-क्या चेंजेस मिलने वाले हैं। तो भाई गाड़ी का जो पूरा फ्रंट फेस है ना, headlight, front bumper, front grille, ये कंपनी बिल्कुल ही रीडिज़ाइन और रीट्यून करेगी भाई, क्योंकि इसके जो फ्रंट लुक है ना वो बिल्कुल ही आउटडेटेड हो चुके हैं। तो यार भाई जो आपको नेक्सॉन मिलती है FaceLift और जो आपको हरियर मिलती है वो लुक्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं, आजकल वही लुक्स काफ़ी ट्रेंड में है। तो वैसा कुछ फेस आपको मिलने वाला है tata की tigor में, जिसमें कि आपको एलईडी के डीआरएल, एलईडी के लाइट मिल जाएंगे जो कि रहेंगे प्रोजेक्टर में, और गाड़ी की जो ओआरवीएम है वो कंट्रोल्ड रहेगी अंदर से भाई, उसमें भी आपको मिल जाएगा इंटीग्रेटेड डीआरएल और वो डिफरेंट कलर का रहेगा। गाड़ी में आपको बिल्कुल ही नए कलर्स और बिल्कुल ही नए ग्राफिक्स मिल जाएंगे। ये गाड़ी आपको डुअल टोन के साथ मिलेगी, साथ ही इसमें आपको कंपनी प्रोवाइड करा देगी सनरूफ। इसका जो टेल लाइट है कंपनी वो भी बिल्कुल ही नया डिज़ाइन करेगी। बाकी भाई पीछे आपको मिल जाएगा tata का बड़ा सा लोगो भाई, आईसीएनजी की ब्रांडिंग के साथ गाड़ी आएगी।
और इसमें जो भाई आपको मिल जाएंगे कुछ टचअप tigor वगैरह के भाई इंटीरियर में, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा बनाएंगे। बाकी यार गाड़ी में आपको पता है भाई कि आपको गाड़ी की बिल्ड क्वालिटी कैसी मिलती है। जो टायर की प्रोफाइल है वो आपको एक सौ पचहत्तर साठ आर पंद्रह की ही देखने को मिलेगी भाई। गाड़ी में आपको एलॉय व्हील्स वगैरह ही देखने को मिल जाएंगे। और इसमें जो भाई आपको मिल जाएगा बोतल होल्डर, की लेस और भाई की रिमाइंडर देखने को मिलेगा भाई। पीछे आपको एसी के वेंट भी देखने को मिलेंगे भाई। छोटी car है फिर भी आपको पीछे एसी का वेंट मिलेगा। A B S, E B D, hill assist सब कुछ आपको मिलेगा भाई। ये गाड़ी जो है काफ़ी सारे नए चेंजेस के साथ आएगी भाई, जो कि A B S, E B D बहुत ही कम प्राइस में भाई कंपनी आपको अच्छे से अच्छे लुक प्रोवाइड करा रही है। बाकी यार गाड़ी का भाई जो पूरा बॉडी पैनल है ना, door, pillar A B C और फ्रंट बम्पर, छत, अंडर बॉडी, ये सब कुछ कंपनी बिल्कुल ही रिडिज़ाइन करेगी, जो कि बहुत ही ज़्यादा मस्कुलर हो जाएगा। और इसका भाई जो म्यूज़िक प्लेयर है वो आपको टच स्क्रीन के साथ मिलेगा, जिसका कि जो साइज है वो सत्रह सेंटीमीटर से बढ़कर बीस सेंटीमीटर तक का चला जाएगा, जो कि एप्पल कार प्ले और एंड्रॉयड दोनों के साथ आएगा। और गाड़ी का जो प्राइस है ना वो अभी आपको मिल जाता है छः लाख उनतीस हज़ार रुपये से लेके नौ लाख रुपए के बीच में। तो भाई जो प्राइस है वो लगभग बढ़ेगा तीस से चालीस हज़ार रुपये हर एक वेरिएंट में। और ये गाड़ी लॉन्च होगी आने वाले दो से ढाई महीने के बीच में, तो चाहो तो वेट कर सकते हो। और भाई जो वीडियो है लाइक कर देना। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय।